कंगना के शो लॉक अप में रोज कुछ ना कुछ नया देखने को मिल रहा है। कर आप हैरान हो जाएंगे। इसे जानने के बाद आप शायद इस शो को देखने से भी बचे। तो चले जानते हैं क्या है पूरा मामला। शो में इन दिनों गाली देना एकदम आम बात हो गई है। लेकिन इस बार पायल रोतागी पर कुछ ऐसा आरोप लगा है जिससे जानने के बाद आप हैरान हो जाएंगे। शिवम शर्मा और पायल के बीच इन दिनों खूब लड़ाई हो रही है। इसी बीच शिवम ने पायल पर आरोप लगाते वे बोला है आपका करियर इस लॉक अप में खतम है। आपने मुझ पर थूका। अब मैं आपको बताऊंगा कि मैं क्या करूंगा। शिवम यही नहीं रुके। उन्होंने आगे कहा हमसे जो टकराएगा मिटी में मिल जाएगा। प्रिंस नरूला, अंजली अरोडा और मुनवर फारुकी शिवम के गुस्ते पर हस्ते वे नजर आए। इस वर पायल ने आजमा से पूछा क्या तुम्हें इसमें मजा रहा है कंगना के शो में पहले भी कई बार ऐसी चीजे हो रखी है जिसने सब को हैरान कर दिया। शो से अभी हाल में बाहर हुई पूनम पांडे तो कई बार गाली दे चुकी है। लेकिन ये सब भी पूनम पांडे को बचा नहीं पाया और उन्हें शो से बाहर का रास्ता देखना पड़ा। शो में हो रही ऐसी हरकतों को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा।